हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम आपको नसों से जुड़ी प्रॉब्लम में दी जाने वाली medicine के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन देने वाले हैं, तो आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। मैं हूं आपका दोस्त pharmacist Hitanshu Toriya और आप देख रहे हैं Edupharmacy YouTube channel. Friends, इस दवा को मेनली तीन कंटेंट से मिलाकर बनाया गया है। पहला है Pregabalin जो कि 75 mg पर है, दूसरा है Methylcobalamin जो कि 1500 mcg पर है और तीसरा है Nortriptyline Hydrochloride जो कि 10 mg पर रहेगा। यहाँ जो कंटेंट है ईच टैबलेट के हिसाब से। बाकी यहाँ पूरी 10 टैबलेट की एक स्ट्रिप आती है और इस दवा का जो प्रिंट रेट है वो है दो सौ तीस रुपये। दो सौ तीस रुपये में यह दवा आपको मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध हो जाती है। बाकी ये जो medicine है इसे मार्केटेड किया जाता है थियोजेन प्राइवेट लिमिटेड द्वारा। यूज़ भी इसके हम समझ लेते हैं। तो यहाँ एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका उपयोग न्यूरोपैथिक पेन में या नसों से जुड़े दर्द को ठीक करने के लिए किया जाता है। जब पेन किलर दवाइयाँ या इंजेक्शन उतना प्रभावशाली रिजल्ट नहीं दे पाते हैं तब इस दवा को दिया जा सकता है जिससे न्यूरोपैथिक पेन को कम किया जा सके। साथ ही स्पाइनल कॉर्ड की इंजरी की वजह से नर्व डैमेज की समस्या हो गई हो तब भी इसे दिया जा सकता है। शुगर के पेशेंट में डायबिटिक पेरिफेरल न्यूरोपैथी जिससे नस डैमेज होने के कारण उन्हें कई प्रकार की समस्या होती है तब भी इसे दिया जाता है। साथ ही पोस्ट हर्पेटिक न्यूरल्जिया की समस्या में भी इस medicine को जो है उपयोग किया जाता है। यह स्किन से जुड़ी एक प्रॉब्लम है जिसमें त्वचा में फुंसी, जलन, खुजली, चुभन जैसी कई दिक्कतें हो सकती है। नर्व डैमेज होने पर व्यक्ति की बॉडी में कई सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं, जैसे दर्द होना, सुनपन होना, जलन, सेंसिटिविटी, झुंझुनी जैसी परेशानी देखने को मिलती है। इसमें Methylcobalamin है जो कि विटामिन बी ट्वेल्व की कमी को दूर करता है, दूसरा है Nortriptyline जो कि एंटी डिप्रेसेंट है और तीसरा है Pregabalin जो कि एंटी कन्वल्सेंट्स है। यह तीनों मिलकर नसों से जुड़ी परेशानी से जल्द ही राहत देने का वर्क करते हैं। इसके अगर हम साइड इफेक्ट समझे तो इसके कुछ साइड इफेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कब्जियत की प्रॉब्लम होना, मुंह सूखना, सिर में दर्द होना, दस्त, थकान लगना, नींद आना भी इसका एक कॉमन साइड इफेक्ट होता है। इसलिए हम आपको बताएंगे इसे लेने का आगे चल के वीडियो में सही तरीका क्या होता है। डोज भी इसके हम समझ लेते हैं। तो अडल्ट में, बड़ों में एक टैबलेट प्रतिदिन सोने से पहले इसे लिया जाता है और खाना खाने के बाद इस medicine को लेना होता है। रात में इसलिए क्योंकि इसे लेने के बाद नींद आती है, तो इस वजह से इसे जो है कॉमनली रात में लेने की सलाह दी जाती है ताकि जो दवा का रिजल्ट है अच्छा मिल सके और व्यक्ति को ज़्यादा परेशानी भी ना हो पाए। इसके डोज की जो ड्यूरेशन रहती है वो 15 दिन, एक महीना या ज़रूरत अनुसार डोज में बदलाव भी किए जा सकते हैं, कुछ इस तरह से दी जाती है। समस्या ठीक होने पर इसे बंद कर दिया जाता है। बाकी ये जो medicine है किन दवाओं के साथ में अपना इंटरेक्शन दिखा सकती है उसकी लिस्ट हम आपको प्रोवाइड कर देंगे, आप चेक जरूर कर लीजिएगा। लगे तो उसका आप स्क्रीनशॉट भी लेकर रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको वीडियो आप comment में ज़रूर बताइएगा। हमारा यही प्रयास रहता है कि हम आसान शब्दों में आप तक दवाइयों से जुड़ी कंप्लीट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकें। इसी तरह रोजाना अगर आपको दवाइयों से जुड़ी जानकारी चाहिए हो तो आप अपने इस यूट्यूब चैनल Edupharmacy को अपना प्यार और स्नेह देना नहीं भूलिएगा।
जल्दी मिलता हम अपनी नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।